लुटेरे अस्पताल और लुटेरे डॉक्टरों पर योगी आदितनात का एक्सन सुरू हो चुका है और कई हॉस्पिटल के लाइसेंस निरस्त कर दिये गए हैं कई डॉक्टरों को जेल भेजे जाने का सिलसला सुरू हो चुका है क्योंकि जिस तरह से जनता से खिलवाड करना उनसे जबरंग पैसे एटना और लासों के साथ खेल खेलना यानि कि मरीज जब तक हॉस्पिटल में एंडमिट है तब तक तो पैसा लेते ही है लेकिन जब वो मर जाता है फिर भी ये पता कर कि अभी वो जिन्दा है क्रीटिकल है ज्यादा पैसे लेगें यानि कि मुर्दे से भी लास एटना सुरू कर देते हैं यानि कि इंसानियत को तार-तार किया गया जिन्ने हम भगवान समझते थें डॉक्टरों को हम भगवान समझते हैं क्योंकि वो हमारे इंसान की जिन्दगी बचाते हैं लेकिन डॉक्टर जब हैवान हो जाएं तो उनके साथ क्या करना चाहिए जब हम संबिधान के चारों इस्तंबों पर सवाल खड़े कर सकते हैं चाहे हो न्याय पालिका हो चाहे हो पत्रिकारता हो कोई भी कारी पालिका हो सब पर जब हम सवाल खड़े कर सकते हैं तो हम IMA पे सवाल क्यों नहीं खड़े कर सकते चलिए हम आपको दिखाते हैं उत्तरप्रदेश में योगी आधितनाथ ने डॉक्टरों पर एक्षन लेना शुरू कर दिया है उन अस्पतालों में अप्ताले लगेंगे जो अस्पताल पैसे लूटना सुरू कर चुके है यानि कि जबरण मरीजों से पैसे एटना सुरू कर दिये हैं उन अस्पतालों की अब खेर नहीं बदादू आपको उत्तर प्रदेश में 33 जिले 33 जिलों के अस्पतालों वा नर्सिंग होम पर योगी एक्सन सुरू हुआ है चले हम आपको नाम भी बता रहें उत्तर प्रदेश के वो कौन से 33 जिले हैं जिन पर योगी आदिदनाद ने एक्सन लिया है और वहां के कई अस्पतालों के लाइसंस छीन लिये गये हैं और उन्हीं अस्पताल के कई डॉक्टरों को जेल में भी डाल दिया गया है बदादू आगरा बारावंकी मतुरा हातरस मेरट गाजियाबाद बुलन सहर गौतमपुद नगर नोईडा मुझपन नगर बागपत हापुड सहारनपुर सामली कानपुर नगर कानपुर देहात इटावा औरहया लखनोव खीरी वरार्सी आजमगड जोनपुर मौव भद लिया है सभी जिलो के हॉस्पिटल में योगी आदितनात ने निगरानी की है क्योंकि इन्हों ने खूब पैसे लूटे हैं मरीज को एडमिट करने के बाद ये मरीज जितना वजन उसका नहीं होता उससे ज्यादा ये लोग पैसे एटने लगते हैं जिसको चलते हैं योगी कोई एक्शन लिया ही नहीं गया अस्प्ताल की जो मर्जियों करते थे कोई एक्शन नहीं लेकिन आज उत्तर प्रदेश के मुक्मतрипरी योगी आदितनाद ने साबिद कर दिया है कि जो भी काम करेगो उन्याय पालिका के अंडर में काम करेगा मनमानी कोई नहीं करेगा अभी तक मनमानी चलती चली आई है लेकिन अब मनमानी नहीं चलेगी चले अब आपको कुछ हॉस्पीटल के नाम बता रहे है साइद आपके घर के पडोस में हॉस्पीटल हो जाइए देखे वहाँ पर योगी आदिदनाने कैसे एक्सल लिया है और वहाँ के जो बड़े बड़े डॉक्टर हैं जिने हम डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब कहते हैं जिनके पैरों पर हम अपनी नाग रगड़ते हैं कि डॉक्टर साहब हमारे मरीजों की जान बचा लीजिए पैसा जितना होगा हम देंगे अगर डॉक्टर एक हजार कहता है तो हम नौसो निन्यान नहीं बलकि एक हजार रूपिये देते हैं और पैर पकड़ते हैं हाज जोडते हैं डॉक्टर साहब आप हमारे मरीज़ को बचा लीजिए लेकिन वहीं पर डॉक्टर साहब अपने आपको भगवान समझने लगते हैं वो कहते हैं ठीक है बाद में उसी को मार देते हैं एक तो उस घर का इंसान चला गया अपने इंसान को उस घर के लोगों ने खो दिया दूसरी बात जो खेत वेज कर पैसा लाया था उसका खेत भी चला गया सोचिए कितनी मानोता को तार तार किया जा रहा है इन डॉक्टरों द्वारा इन मेडिकल कंपनियों द्वारा जिसके पास लाइसंस नहीं है एक लाइसंस है दददस मेडिकल स्टोर बीस बीस मेडिकल स्टोर पूरी मार्केट बना दी जा रही है एक लाइसंस है जिसके पास कोई फार्मा डिगरी नहीं है किसी प्रकार की कोई medical degree नहीं है बर्वी पास हैं वो भी medical store कोर कर बैटे हुए है और यह बास सब CMOS को पता होती है सब CMOS जानते हैं लेकिन उनसे वो पैसा इटते हैं वसूली करते हैं करोणो रुपिय का यह सब खेल है अब सरकार को medical agency पर भी ध्यान देने का वक्त आ चुका है हम एक रुपिय की दवाई एक हजार की नहीं खरीद पाएंगे और आज यही देश कहरा चलिए हम आपको कुछ hospital के नाम बता रहे देखिए कौन से hospital है जिन पर योगी आदिननान ने एक्सन लिया है सबसे पहले एक आस्ता hospital है बस्ती में इसके आरोपियों को जेल में भेजा गया है एक सिवा अस्पताल बस्ती में जहां पर योगी आदिननान ने एक्सन लिया है बिल्ला hospital भुलन सहर क्रिशना hospital सुपर इस्पेसिलिटी hospital है जहां पर कई तरह की सुविधाय दी जाती है इन्होंने क्रिशना सुपर इस्पेसिलिटी hospital लग दिया है और पैसे लूटने का एक अड़्डा बना लिया है वही पर फैमिली अस्पताल तुलसी अस्पताल वह फार्चून कानपुर हास्पिटल आस्ता हॉस्पिटल बारा मंकी दिव्यांसू अस्पताल जहुनपूर दो पंजिकरित चिकिस्षक मेरड भी है इन में से इन अस्पतालों को नोटिस वजाची कारवाई करने के आदेश दिये गए है बस्ती में सिवो हॉस्पिटल, हैप्पी हस्पताल, आस्ता हॉस्पिटल आगरा में रभी हॉस्पिटल, आयुसमान, हैरिटेज, सांति देवी, इंस्टिट, रामरगु हॉस्पिटल, नयत हॉस्पिटल ओम होस्पिटल, सिनर्जी होस्पिटल, कमले स्टंडन नर्सिंग होम, यस्वंथ होस्पिटल, मुरादाबान में ब्राइट श्टार, मेरट में आस्था, भुपाल नर्सिंग होम, बुलन सहर में बिल्ला होस्पिटल, सामली में दिव्या पैरा मेडिकल वगंगा अम्रित होस भदोही में जिया हार्ड केर सेंटर जीवन दीप नाम देखिए आप जीवन दीप यानि कि जीवन को उजागर करने वाले जीवन में एक दीपक जलाने वाले ऐसे ऐसे नाम लिखते हैं लेकिन जीवन को यह समसान घाड बना देते हैं जीवन को कैसे बरबाद कर रहे हैं डॉ उपर हम बात कर रहे हैं, डॉक्टर लड़ने लगते हैं, किसी घर का मरीज चला गया, उसके तो जिंदगी बरबात हो गई डॉक्टर साब, वो आप से बहस नहीं करेगा, तो किस से करेगा, जब वो आपको पैसे दे सकता है, जब वो आपको अपने मरीज का हिलाज करने दे स इसी है, कोबिट पैसेंट है, उसके पेट में चीरा क्यों लगाया जाता है, उसका सर क्यों काटा जाता है, क्यों उसके सीने में छूरियां वोकी जाती है, क्यों आप उसका चीरफार करते हैं, वो तो कोबिट टेस्ट कराने गया था, आपने उसके साथ ऐसा क्यों किया, सर मासूमों के साथ अत्याचार कर रहे हैं उन डॉक्टर्स के ओपर अपकड़ी कारवाई होनी चाहिए यह एक सन उत्तर प्रदेश में ही नहीं बलकि देश के सभी राज्यों के मुखमंत्रियों को एलान कर देना चाहिए कि जो डॉक्टर्स मरीजों को लूटेंगे और जो भी MRP से बढ़कर दवाय दे देते हैं लोग कहते हैं बाद में जब कोई थाने जाता है कोई तो कहता है तुम पढ़े लिखे क्यों नहीं हो तुम्हें क्यों नहीं पता MRP से नीचे मेड़कल स्टोर में दवाय ली जाती हैं साहब जब देश इतना ही महान होता तो ऐसे ही नहीं बरबाद होता इसलिए जो पढ़े लिखे हैं कम से कम वो तो जो अनपढ़ हैं उनको तो कुछ सिखाएं लेकिन जो आज मेड़कल स्टोर खोल लिए और राजा बने बैटे हैं और बार बार मरीज जाता है दस रुपेग दवाई वही दवाई 500 में मिलने लगी है तो लोगों की जान बची है और भी लोगों की जान बच जाती अगर स्वास्त विवाग और सही तरीके से काम करता तो स्वास्त विवाग के सरकार को एकसन लेना चाहिए आज योगी आदिनान ने एकसन ले लिए हैं कई होस्पिटल को निरस्ट कर दिये हैं लाइसंस छीन भेजा गया है जो डॉक्टर जबरन वसूली कर रहे हैं इलाज में लापरवाही कर रहे हैं दुर्बेवार कर रहे हैं आक्सिजन की कृतिम कमी बताने वाँ अनिमित्ताओं को आरोप लगे हैं अब तक 33 जिलों में इस तरह से 184 सिकायते सामने आई हैं इनकी जाच में 68 सिकाय सही पाई गई हैं इस आधार पर 117 मामलों में नोटिस दी गई हैं जाच के बाद कारवाई सुरू हो गई हैं इस मामले में मरीजों से वसूली किया गया जो पैसा है उसे वापस भी कराया जा रहा है इस मामले में योगी आदितनात को धन नहीं कहेंगे लेकिन हम जिसे भगवान मानते हैं डॉक्टर सहाबों सुमें कहना चाहता हूँ कि आपको भगवान का दर्जा दिया गया है तो किरपया करके भक्त जैसा आप ट्रीटमेंट कीजिए अपनों जैसा उनके साथ बरताव कीजिए अन्यथा आप डॉक्टर बरने के लायक नही अपने मरीज की मौत बहतर समझे लेकिन इलाज कराने न आए और अगर ऐसे ही चलता रहा तो लोग बाद में यही कहेंगे कि हमारा मरीज रहा घर में मरने दीजिए क्योंकि हमारे पास तो पैसे ही नहीं है कम इलाज करा लें वो दिन ना आए अभी सही सरकार को एक्षनल ने आना चाहिँे बाकी आप क्या रहा है, कमेंट बॉक्स में लिखिये बाकी आप सब कुछ जानते ही हैं, आप हमसे जानता हैं, क्योंकि आप भी हास्पिटल जाते हैं देश का ऐसा कोई ब्यक्त नहीं जो हास्पिटल जाकर के इन चीजों को ना देखता हो सब कुछ देखता है हमें बताने की आउ सकता नहीं है लेकिन एक बार इस वीडियो को जरूर सेर कीजिए बने रहे हैं उल्ली न्यूज दिनेशन साथ बहुत बहुत धन्यवाद फैक के साथ UPSC के एस्पारेंट समझे हर मुद्दों को गहराई में जा करके इस नए लेक में आपको मिलेगा नए संसर्थ भावन के निर्माट से संबंधित सारी जानकारी मैं भिशाल यादो आप तक आप लोगों ने हमें टीवी पे देखा लेकिन अब हमारे लेक आपको दिखेंगे इस मेगजीन में मैं रंजीत प्रसाद रिपोर्टर दर न्यूज ओसियन हम आपको दिखाएंगे किसान अंदोलन के बीश में जिहादी कार्ण सब्सक्राइब करें था न्यूज ओसियन खबरों का समंदर